इन दिनों धर्म की राजनीति और जात की राजनीति चारों तरफ है। एक तरफ जहां बीजेपी को हमेशा से माना गया है कि धर्म की राजनीति करती है, तो वहीं महागठबंधन में जो दल शामिल है यानी कि आर जे डी और जदयू, वो जातिवाद की राजनीति करती है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar शिक्षा विभाग के मंत्री प्रोफेसर Chandrsekhar लगातार धर्म को लेकर, हिंदू धर्म को लेकर विवादित बयान दे रहे हैं। राम मंदिर को लेकर वो चुप नहीं हो रहे हैं। अब इसको लेकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने भी साफ साफ कह दिया है कि अपनी जुबान पर थोड़ा कंट्रोल करें और धर्म की राजनीति ना करें, किसी भी धर्म को लेकर विवादित बयान न दें। जदयू के विधायक डॉक्टर संजीव कुमार ने कहा, महागठबंधन के सहयोगी दल भगवान राम की आलोचना से बचे। हिंदू ही क्यों, किसी भी धार्मिक समूह की भावना आहत करना उचित नहीं है। धर्म की राजनीति, शिक्षा की राजनीति और स्वास्थ्य सब अलग अलग विषय है। ये सभी महत्वपूर्ण है, लेकिन इनमें से किसी के नाम पर भगवान की आलोचना नहीं की जानी चाहिए। गुरुवार को ये बातें पत्रकार से बातचीत करने के दौरान शिक्षा मंत्री डॉक्टर Chandrsekhar ने धर्म संबंधित व्यक्तियों को आलोचना की। उन्होंने कहा है कि उनकी मानसिकता बीमारी प्रारंभिक अवस्था में है, किसी मनोवैज्ञानिक से इलाज हो तो ठीक हो जाए। जदयू विधायक ने कहा है कि ऐसे लोगों को जुबान पर लगाम रखना चाहिए, जनता दल लगा देती तो परेशानी होगी। वहीं दूसरी तरफ उन्होंने कहा है कि उनके नेताओं और मुख्यमंत्री Nitish Kumar सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, हमें गर्व है कि हम राष्ट्रवादी हिंदू हैं। जदयू ने फिर राजद के जाने के प्रश्न पर जदयू विधायक ने कहा कि हमारे नेता Nitish Kumar स्थिर रहते हैं, दूसरे दल ही उनके पास आते हैं। उन्हें नहीं पता कि जदयू में कौन सा दल नया जुड़ रहा है। Nitish Kumar सभी निर्णयों में हम उनके साथ हैं। एक तरफ जहां जदयू के विधायक का कहना है कि प्रोफेसर Chandrsekhar को इस तरह के विवादित बयान देने से बचना चाहिए, क्योंकि मुख्यमंत्री Nitish Kumar की पार्टी जदयू हमेशा सबका साथ सबका विकास लेकर चली है। वो किसी भी धर्म की आलोचना नहीं करती है, वो सब धर्म को एक साथ लेकर चलती है और राष्ट्रवादी हिंदू का नारा देती है। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री Nitish Kumar की पार्टी का कहना है कि किसी भी धर्म की आलोचना करना गलत है, फिर वो धर्म हिंदू हो या फिर वो मुस्लिम धर्म हो। वहीं दूसरी तरफ प्रोफेसर Chandrsekhar लगातार मंदिर और मस्जिद को लेकर विवादित बयान दे रहे हैं। प्रोफेसर Chandrsekhar का कहना है कि मंदिर और मस्जिद बनाने से कुछ नहीं होगा, अगर आपको बनाना है तो आप अस्पताल बनाइए, स्कूल बनाइए, बच्चों को शिक्षा दीजिए, उनकी स्वास्थ्य को ठीक रखिए। मंदिर और मस्जिद बनाने से कुछ नहीं होने वाला। जो राम को जो राम हमें लेकर आए हैं, आप उन्हें लेकर कैसे आ सकते हैं। प्रोफेसर Chandrsekhar लगातार तंज कसते हुए भी नजर आए हैं। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर भी उन्होंने बड़ा बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि ये लोग फर्जी हैं और ये सिर्फ और सिर्फ फर्जीवाड़ा करते हैं। आपका क्या कुछ कहना है जदयू के विचार को लेकर और प्रोफेसर Chandrsekhar के बयान को लेकर हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।